नमस्कार दोस्तों, हमारे BS sharma Bharadwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का, माता बहनों का, भाइयों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम अपने चैनल के द्वारा आज की वीडियो में पुरुषोत्तम मास के 20वें दिन की 20वें अध्याय की कथा का वर्णन कर रहे हैं। दोस्तों, आज की कथा में जो है भगवान श्री नारायण के द्वारा, इधर वाल्मीकि ऋषि के द्वारा भगवान पुरुषोत्तम के महात्म्य की विधि का वर्णन किया गया है। राजा धनवा को ज्ञान है कि किस तरह से पुरुषोत्तम मास की सेवा करनी चाहिए। पुरुषोत्तम मास के महात्म्य की कथा श्रवण करने से और इस महात्म्य को सुनने से अश्वमेध यज्ञ का फल प्राप्त होता है और पुत्र की प्राप्ति होती है। कि विशेष करके पुत्र प्राप्ति के लिए इस कथा का श्रवण अवश्य करें। बोले पुरुषोत्तम भगवान की जय। श्री सूजी महाराज कहते हैं कि ऋषियों, नारायण भगवान ने जो है पुरुषोत्तम मास की सेवा का वर्णन किया और सेवा का वर्णन करके कहा कि पुरुषोत्तम मास के द्वारा ही हे राजा धनवा, वाल्मीकि ऋषि के द्वारा बताए गए उपदेशों के द्वारा पुरुषोत्तम मास की सेवा करी। शौनक ऋषि ने कहा, भगवान, राजा धनवा को वाल्मीकि ऋषि ने किस प्रकार से विधि बताई, कृपा करके वर्णन करें। श्री सूजी महाराज कहने लगे, नारायण भगवान नारद जी से कहते हैं कि राजा धनवा ने जैसे ही वचन सुने कि पिछले जन्म में मैं सुदेव ब्राह्मण था, मेरा पुत्र सुखदेव था जो तोता बन के मुझे ज्ञान देने आया, मैंने पुरुषोत्तम मास की सेवा करी, परंतु उसे याद नहीं था। उसने वाल्मीकि ऋषि को कहा, भगवान, हे गुरुवर, मुझे तो पता ही नहीं पुरुषोत्तम मास है क्या, पिछले जन्म का वृत्तांत मुझे याद ही नहीं है। आप कृपा करके पुरुषोत्तम मास में किसकी पूजा करनी चाहिए, किस प्रकार पूजा करनी चाहिए, किस प्रकार कथा सुननी चाहिए, उसकी विधि क्या है, ये सब कुछ कृपा करके वर्णन करें। वाल्मीकि ऋषि कहने लगे कि हे राजन, अब हम तुमसे विधि बतलाते हैं। प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके भगवान का जो ब्रह्म चिंतन करें। प्रातः साढ़े तीन से लेके साढ़े चार या पांच बजे तक उठ जाएं। फिर भगवान का ध्यान करके शौच आज से निवृत्त होकर के भगवान सूर्य को दर्शन करें, सूर्य को अर्घ दें और गायत्री का जाप करें। फिर सूर्य भगवान के मंत्रों से ओम सूर्याय नमः इससे जो नमस्कार करके इसी से अर्घ देना चाहिए। फिर अपने नीचे झुक करके पृथ्वी को स्पर्श करें और पृथ्वी को अपने मस्तक से लगा के प्रणाम करें।
जो ब्राह्मण क्षत्रिय सिद्धा के साथ में संध्या वंदन करते हैं, पृथ्वी माता को नमस्कार करते हैं, वो संसार में कठिन से कठिन फलों की प्राप्ति कर लेते हैं, कठिन से कठिन समस्याओं को दूर कर देते हैं। कोई भी हो, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, सभी भगवान के दरबार में सभी का स्वागत है। भगवान ने स्वयं कहा है, जो मेरा भक्त होता है, कहते ना भक्त जो होता है उसकी जाति नहीं होती। जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को वजह सो हरि का होई। भगवान के दरबार में सभी बराबर हैं, सभी की पूजा की जाती है। सभी जो है भगवान के चरणों में नमस्कार करें, उसके बाद में पूरा दिन भगवान के ध्यान में बितावें, वृत्ति को शुद्ध होकर के, वाणी को नियम करके अपने घर के अंदर जैसे पूजा प्रारंभ कर रहे हैं, अनुष्ठान करना चाहते हैं किसी कामना से, तो घर को गोबर से लीप करके वहां पर मंदिर, मंदिर जो स्थापित करना चाहिए। अगर आपके पास में मंदिर भी नहीं बना हुआ है तो क्या करना चाहिए कि पृथ्वी को जो लीप करके उसके बाद में आप चावलों के द्वारा अष्ट कमल बनावें। अष्ट कमल बना करके उसके बीच में तांबे का, सोना चांदी तो आजकल महंगे हैं, उसका तो बना नहीं सकते, तांबे का या मिट्टी का कलश जो है बीच में स्थापित करें। कलश के ऊपर नारियल रखना चाहिए, उसमें आम के पत्ते, जामुन के पत्ते भी लगा दे में। कलश में जल भरना चाहिए, उस जल में गंगा जल जरूर डालें और आह्वान करें, गंगा सरस्वती देवा पयोसी नर्मदा जले। हे गंगा माता, हे सरस्वती माँ, हे गोदावरी, हे कावेरी, हे नर्मदा, हे सिंधु, आप सभी आकर के इसमें विराजमान हो जाओ। प्रार्थना करके कहें कि आपके दर्शन मात्र से पापों से मुक्ति मिलती है, आप इसमें विराजमान होकर के मेरे पापों को दूर करो, मेरे ऊपर कृपा दृष्टि करो। ये कहकर के प्रणाम करके स्थापित करके उसके बाद में एक चौकी रखे। चौकी जो है लकड़ी की, तांबे की, जैसी शक्ति हो वैसी बनावे और चौकी ऊपर कपड़ा बिछा करके राधा कृष्ण की मूर्ति स्थापित करें। राधा कृष्ण की मूर्ति धातु की, तस्वीर की, फोटो की किसी प्रकार की हो सकती है। उसको जो मूर्ति के चारों तरफ जो है पीला वस्त्र जो है अर्पित करना चाहिए। भगवान के सामने फिर तांबे के लोटे में जल भर कर के रख ले, जो आचमन और पूजा के लिए होता है। और भक्ति भाव से जो है भगवान की पूजा सामग्री, जिसमें चावल, धूप, दीप, तुलसी के पत्ता, मिठाई, फल, पुष्प, जो शक्ति हो आपकी, अगर कुछ भी नहीं है तो आप मानसिक पूजा भी कर सकते हैं। मन के द्वारा आंखें बंद करके भगवान सामने बैठ जाएं और ध्यान करें कि मैं सारी वस्तुएं अर्पित कर रहा हूं। इस तरह से भगवान को सभी सामग्री अर्पित करके पूजन विधि जो प्रारंभ करें। श्री सूजी महाराज कहते हैं आज की कथा कहीं पर विश्राम करते हैं, कल की कथा में भगवान की पूजा विधि का वर्णन करेंगे। आप सभी भगवान की पूजा विधि जरूर सुने। इसके सुनने से पूरे महीने के पुरुषोत्तम मातम के फल की प्राप्ति होती है। बोले पुरुषोत्तम भगवान की जय।